दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Anup पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर के टॉप 15 क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपकी छत्तीसगढ़ पटवारी भर्ती के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप छत्तीसगढ़ पटवारी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो चक्षु प्रकाशन की ओर से आपके लिए एक बुक बनाई गई है जो कि कंप्लीट 100% नए सिलेबस और पैटर्न पर आधारित है। इस बुक के साथ आपको 2016, 2017 और 2019 के प्रीवियस ईयर के सॉल्ड पेपर भी मिल जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर 3000 से अधिक बहुविकल्पीय प्रश्न भी आपको इस बुक में देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही जैसा कि आप जानते हैं कि कंप्यूटर, हिंदी, गणित, English, रीजनिंग, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान और भारत का सामान्य ज्ञान, कंप्लीट सिलेबस जो है छत्तीसगढ़ पटवारी भर्ती का कंप्लीट सिलेबस इस बुक के अंदर आपको मिल जाता है। तो अगर आप इस एक बुक से अपनी तैयारी को करना चाहते हैं तो आप इस बुक को अपने नज़दीकी स्टोर या फिर अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या फिर स्नैपडील से भी ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, ऑप्शन है अपलोड, डाउनलोड, इंस्टॉलेशन या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3, इंस्टॉलेशन। तो हमारे यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के संदर्भ में आर ए एम यानी कि रैम का क्या तात्पर्य है, यानी कि यहाँ पर पूछा गया है रैम का फुल फॉर्म। तो आपके यहाँ पर चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, तो इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर 2 रैंडम एसेस मेमोरी, इसका फुल फॉर्म होता है किसका, रैम का। तो इसको आप याद रखेंगे, ये पूछा जा सकता है। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर सिस्टम में मदरबोर्ड से क्या तात्पर्य है। ठीक है, यानी कि मदरबोर्ड क्या होता है। ऑप्शन आपके देखने को मिल जाते हैं चार यहाँ पर, चिप, सर्किट बोर्ड, ट्रांजिस्टर या फिर कीबोर्ड। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 2 सर्किट बोर्ड। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोग्रामिंग के लिए विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा कौन सी है। आपके चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। तो देखिए, इसका जो सही आंसर है वो है फोर्ट्रन, यानी कि फोर्ट्रन जो है वो प्रोग्रामिंग के लिए विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंट्रोल, एल्ट या फिर शिफ्ट किस प्रकार की कुंजियां हैं, यानी कि किस प्रकार की की हैं ये, ये बताना है आपको।
आपके ऑप्शन है स्पेशल कुंजियाँ, मॉडिफायर कुंजियाँ, फंक्शन कुंजियाँ या फिर न्यूमेरिक कुंजियाँ। तो आपका जो सही आंसर यहाँ पर है वो है न्यूमेरिक कुंजियाँ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को किस प्रकार मापा जाता है? ठीक है, मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को किस प्रकार मापा जाता है? आपके ऑप्शन है वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली, डायगोनली या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, डायगोनली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली बंद कर दिए जाने के बाद भी अपना डाटा रखने वाली स्टोरेज क्या कहलाती है? आपके चार ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, तो इनमें से कौन सा सही आंसर है आपको बताना है। तो आप देख पा रहे होंगे कि नॉन वोलेटाइल मेमोरी इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में कितने प्रकार की मेमोरी पाई जाती है? आपके चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक, दो, तीन, चार। तो क्या है इसका सही आंसर? ऑप्शन नंबर दो, यानी कि दो प्रकार की मेमोरी पाई जाती है कंप्यूटर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर के निर्माता कौन थे? आपके ऑप्शन है Charles Babbage, Blaise Pascal, Michael Faraday या जॉन माचले। आपका सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर दो, ब्लेज पास्कल जो थे प्रथम मैकेनिक कैलकुलेटर के निर्माता थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कब बना था? फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कब बना था? ऑप्शन 1976, 1982, 1946 या फिर 1990। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, 1976 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या कितनी होती है? यानी कि एक कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होती हैं? फंक्शन की कितनी होती हैं? ऑप्शन है बारह, तेरह, ग्यारह या फिर दस। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, बारह की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है। क्या है? सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? हार्ड कॉपी क्या है? आपके ऑप्शन है इनपुट, एक प्रिंटेड आउटपुट, डिवाइस या फिर प्रोग्राम। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, एक प्रिंटेड आउटपुट होता है क्या? Hard copy. अगर सॉफ्ट कॉपी आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या है? एक प्रिंटेड आउटपुट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीपीयू का कौन सा भाग कंप्यूटर घटकों की गतिविधियों का संचालन करता है? आपके ऑप्शन है बस, कीबोर्ड, कंट्रोल यूनिट या फिर मेमोरी।
तो आपका जो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर तीन, कंट्रोल यूनिट। ठीक है, कंप्यूटर के घटकों की गतिविधियों का संचालन करता है। ठीक है, आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी जाती है? ठीक है, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? आपके ऑप्शन है सजीव, निर्जीव, कृत्रिम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कृत्रिम। कंप्यूटर को कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी जाती है, कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी जाती है। आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।